हेलो मेरे डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? तो आशा करता हूँ बच्चों आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो बच्चों मैं लगातार पहला अध्याय से स्टार्ट करते हुए आज थर्टीन अध्याय तक, तेरह अध्याय तक हम लोग पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ बच्चों आप लोग पिछले सारे अध्याय को ज़रूर से ज़रूर देखे होंगे, ठीक है। यदि आप नहीं देखे हैं तो उसका लिंक जो है, हम उसका प्लेलिस्ट का लिंक, पूरे का पूरे प्लेलिस्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको दे देंगे, वहाँ से जाकर आप लोग बच्चों इन सारे अध्याय को ज़रूर देखिए, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बच्चों मैं हूं कैफ और आज हम लोग करेंगे क्लास 9th का साइंस का अध्याय तेरह, जिस अध्याय का नाम है हम बीमार क्यों होते हैं। बच्चे ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर का जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन हैं, जितने भी इम्पॉर्टेंट जो बोर्ड एग्जाम का के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, उन सभी क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। जो परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है सवाल, उन सभी सवालों को हम लोग इस वीडियो में पूरा का पूरा कंप्लीट करेंगे। तो बच्चों शुरू से लेकर आप लोग अंत तक ज़रूर देखेंगे इस वीडियो को, क्योंकि ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन की तरफ अब बढ़ते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है बच्चों, इसका सारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, मलेरिया का रोगवाहक क्या है। रोगवाहक मतलब कि रोगवाहक यहाँ से वहाँ ले जाता है, मतलब मलेरिया कौन फैलाता है बच्चों। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया, मक्खी, तिलचट्टा, मच्छर, चूहा। तो उम्मीद है कि आप लोग चित्र के माध्यम से समझ में आ गया होगा कौन मलेरिया का रोगवाहक क्या है, मच्छर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। दूसरा क्वेश्चन क्या है, वायरस से होने वाला एक सामान्य रोग क्या है। तो वायरस से जो होने वाला रोग, वायरस से तो बहुत चीज़ होता है, बहुत सारा रोग होता है, लेकिन सामान्य रोग जनरली रोग, रोग क्या होता है जो लगभग होता है, खांसी जुकाम, हैजा, मलेरिया, कालाजार। तो जो जनरली अगर हम लोग देखते हैं तो खांसी जुकाम जो होता है हमेशा हो ही जाता है, ठीक है, ये सामान्य रोग है बच्चों। तो इसका right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। बच्चों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, ठीक है। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और पूरे वीडियो देखने के बाद एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, है ना। चलिए अब हम लोग तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है, एक विश्वव्यापी बीमारी है, यानी कि पूरे विश्व में जो बीमारी है वो क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन है टीबी, हैजा, सिर दर्द, एड्स। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एड्स, ठीक है। जो एड्स है ये विश्वव्यापी बीमारी है, ठीक है। एड्स हो गया, एक होता है आपका सॉर्स, ये भी एक बीमारी है जो विश्वव्यापी है। और अभी तो कोरोना को भी विश्वव्यापी घोषित कर दिया गया है ना, कोरोना को भी, जो कि अभी नाइन कोविड नाइन्टीन जो आया था, है ना। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है, रोग के कारण कौन, रोग के कारण कौन कौन से कारण होते हैं? तो रोग के कारण कौन कौन से कारण होते हैं? संक्रामक कारक, असंक्रामक कारण, या फिर दोनों, या फिर व्यक्तिगत कारण। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो रोग के कारण होते हैं वो संक्रामक भी होते हैं और असंक्रामक भी होते हैं, ठीक है। चलो अब दूसरे, अब यहाँ पे आते हैं पांचवें नंबर सवाल में क्या लिखा हुआ है, असंक्रामक रोग किसे कहते हैं? तो ऑप्शन है यहाँ पे जो सूक्ष्म जीव द्वारा नहीं फैलते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे में नहीं फैलता है, सामुदायिक स्वच्छता इससे कम नहीं कर सकती है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जो नहीं फैलता है, यहाँ पे आपका दोनों ऑप्शन है ना, तो ऑप्शन नंबर टू भी है और डी भी है, तो ऑप्शन नंबर एक इसमें डी वाला मार लो, ठीक है, टू भी है और डी भी है। तो जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जो नहीं फैलता उसी को हम लोग क्या कहते हैं, असंक्रामक रोग कहते हैं, ठीक है। और संक्रामक रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में चला जाता है, फैल जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, संक्रामक रोग, ठीक है। चलिए अब दूसरे क्वेश्चन, इसके अगले क्वेश्चन देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा हुआ है, संक्रामक किसे कहते हैं, संक्रामक किसे कहते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन है जो सूक्ष्म जीव फैलते हैं, एक आदमी से दूसरे में फैलते हैं, सामुदायिक स्वच्छता को कम कर सकता है, ऊपर के सभी, ठीक है, सभी ऊपर के, है ना। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। संक्रामक रोग जो सूक्ष्म जीव से तो सही बात है फैलता है, ठीक है, और एक आदमी से दूसरे आदमी में बिल्कुल फैलता है, ठीक है। तो जो एक आदमी से दूसरे आदमी फैलता है उसको क्या कहते हैं, संक्रामक रोग। और वो जो किस कारण से होता है, वो सूक्ष्म जीव के कारण ही होता है। और सामुदायिक स्वच्छता को अगर हम कम करेंगे तो भी संक्रामक होगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते बच्चों, एक दीर्घकालिक रोग है, यानी लंबे समय तक का रोग, ठीक है, कौन है, तो मलेरिया बच्चों, इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, मलेरिया, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक संक्रामक रोग है, तो यहाँ पे आपको बताना है बच्चों संक्रामक रोग कौन सा है, हृदय रोग, कुष्ठ रोग, कैंसर, हैजा। तो बच्चों जो संक्रामक रोग है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है वो हैजा है बच्चों, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, मलेरिया रोग का कारण है, तो मलेरिया का रोग वाहक तो हम लोग पढ़े थे कि मच्छर है, लेकिन रोग कारण, रोग का कारण क्या है, किसके कारण होता है, प्रोटोजोआ, जीवाणु, विषाणु, कवक। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटोजोआ। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, VVI है, पूछता है, बहुत बार पूछा गया सवाल है, ठीक है। तो मलेरिया रोग का कारण क्या है, प्रोटोजोआ के कारण मलेरिया रोग फैलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, किस पोषक तत्वों की कमी से एनीमिया नामक बीमारी होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन है आयोडीन, आयरन, तांबा, जस्ता। तो बताओ बच्चों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, आयरन, ठीक है। तो किस पोषक के तत्वों की कमी से एनीमिया नामक बीमारी होती है, तो आयरन की कमी से, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल की तरफ। क्या लिखा हुआ है, किस पोषक तत्वों की कमी से घेंघा रोग उत्पन्न होता है? घेंघा रोग में क्या होता है बच्चों, गर्दन फूल जाता है, गर्दन किसी किसी का आप देखे होंगे गर्दन फूला हुआ, तो वो घेंघा रोग है उसमें। और ये किसकी कमी से होता है, तो आयोडीन, आयरन, तांबा, जस्ता। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा आयोडीन, है ना, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, रतौंधी कैसा रोग है?
तो रतौंधी जो होता है बच्चों ये कैसा रोग है? अनुवांशिक रोग है, हार्मोन की गड़बड़ी से उत्पन्न रोग है, या फिर कुपोषण से उत्पन्न रोग है, विटामिन ए की कमी से उत्पन्न रोग है। तो रतौंधी जो होता है बच्चों विटामिन ए, याद रखना है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा, विटामिन डी, विटामिन ए है ना। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी रोग होता है। जो भी आँख की समस्या होती है बच्चों वो विटामिन ए की कमी से ही होती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से रतौंधी, बेरी बेरी, स्कर्वी, एनीमिया। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्कर्वी, ठीक है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। और विटामिन अगर पूछ दे, देखो विटामिन ए की कमी से हम लोग क्या बताए? रतौंधी, ठीक है। और दूसरा विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोग को, विटामिन ए बी सी। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, ये ए बीमारी से रतौंधी होता है, बी से बेरी बेरी, सी से स्कर्वी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? हम सेम पिछले बार बता दिए थे, अभी हम लोग बेरी बेरी, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, क्या लिखा हुआ है? एंथ्रेक्स नामक रोग किस प्रकार का रोग कारक के कारण उत्पन्न होता है? ठीक है, तो एंथ्रेक्स रोग, तो यहाँ पे ऑप्शन है वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ। तो बच्चों एंथ्रेक्स नामक जो रोग होता है, ठीक है, ये जो होता है घरेलू पशुओं में भी होता है और जंगली पशु में भी होता है, ठीक है, एंथ्रेक्स रोग। तो ये किसके कारण होता है? बैक्टीरिया के कारण। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों। रोगवाहक कीट का उदाहरण है, मतलब कि रोगवाहक जो रोग को यहाँ से वहाँ ले जाता है, तो वो कौन सा उदाहरण? मक्खी, मच्छर, तेलचट्टा, सभी। तो सभी है बच्चों, ठीक है। इसमें जो रोगवाहक है जो एक जगह से दूसरे जगह रोग को फैलाता है, बीमारी को फैलाता है, वो तीनों है, तो इनमें से सभी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, एड्स, एड्स होता है तो एड्स किससे होता है? जीवाणु से, फफूंद से, कृमि से, विषाणु से। तो एड्स जो होता है बच्चों ये होता है वायरस, है ना। क्या होता है? वायरस। हम लोग तो अभी जस्ट बताया था एड्स वायरस है, सार्स वायरस है, और एक क्या कोरोना भी वायरस है ना। तो एड्स भी क्या है? वायरस है, विषाणु से होता है, ठीक है। अब बात आता है बच्चों कि अगर थोड़ा सा क्वेश्चन पलट दे, बोल दिया एड्स का फुल फॉर्म, तो ठीक है, तो ये चीज़ लिख देना एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। एड्स का ये फुल फॉर्म है बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लो, याद कर लो, ठीक है, आता है क्वेश्चन। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या लिखा हुआ है? काला जार उत्पन्न करता है, ठीक है। तो यहाँ बता रहा है ऑप्शन, गोल कृमि, ट्रिप्सोमा, लेस्मानिया, एंट अमीबा। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, काला जार जो उत्पन्न होता है लेस्मानिया से होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या लिखा हुआ है? मानव में बैक्टीरिया से संक्रमण का सबसे आम इलाज क्या है? ठीक है, तो मानव में जो बैक्टीरिया जो होता है, बैक्टीरिया हो जाता है जो सभी मानव में है ना, बीमारी वो संक्रमण होता है, तो उसका आम इलाज क्या है? तो यहाँ एस्प्रिन है लिखा हुआ, एंटीबॉडी है, एंटीबायोटिक्स है या एंटीजन है। तो आप लोग को पता है बच्चों, ठीक है, आप डॉक्टर पास जाते होंगे तो एक दवा ज़रूर देता होगा, कौन सा? एंटीबायोटिक्स, ठीक है, ये जनरली में काम आता है, ठीक है। ये मानव में बैक्टीरिया में संक्रमण आम इलाज क्या है? तो बैक्टीरिया अगर हो गया आपके शरीर में तो एंटीबायोटिक्स खा लो, ठीक हो जाएगा, है ना। डॉक्टर भी ये दवा हंड्रेड परसेंट लिखता है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। टीका का आविष्कार किसने किया था बच्चों? ठीक है, वैक्सीनेशन, जो वैक्सीन हो रहा था, है ना, कोरोना वाला तो याद ही होगा, वैक्सीन हो रहा था, तो जो टीका था, वैक्सीनेशन जो होने का जो कार्य है उसका आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स सिम्पसन, सिम्पसन, सिम्पसन ने, ठीक है, एडवर्ड जेनर ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, या फिर क्रिस्टियन बोनार्ड ने। तो इस बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर ही क्या बोल टीका का आविष्कार किया था, याद रखना है, एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या लिखा हुआ है? मियादी ज्वर, मियादी ज्वर किस कारण होता है? ठीक है, तो टाइफाइड है ना, जो ये तो बीमारी है, टाइफाइड मलेरिया हो गया है, आप लोग तो आम भाषा में बोलते होंगे टाइफाइड मलेरिया, है ना। तो मियादी जो ज्वर है किस कारण से होता है? तो वायरस के कारण, जीवाणु के कारण, फफूंद के कारण, इनमें से कोई नहीं। तो मियादी जो है, जो टाइफाइड बीमारी होता है बच्चों, वो जीवाणु के कारण होता है। किसके कारण? जीवाणु के कारण, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। वायु द्वारा फैलने वाला रोग, तो वायु द्वारा खांसी जुकाम, डेंगू बुखार, एड्स, हैजा। तो वायु द्वारा कौन सा होता है, फैलता है? खांसी जुकाम, है ना। आप देखेंगे बच्चों कि आपके घर में अगर एक को किसी खांसी जुकाम हो गया तो अगर एक का ठीक हुआ तो दूसरा का हो जाता है, दूसरा का ठीक हुआ तीसरा का हो जाता है, इस टाइप से। तो ये किससे हो रहा है? वायु का फैलने से ये सब रोग होता है, ठीक है। डेंगू बुखार, एड्स, हैजा, ये सब वायु से नहीं फैलता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों नेक्स्ट सवाल की तरफ। निम्न में से कौन सा जल जनित रोग है? मतलब कौन सा जो रोग है जो जल से फैलता है ना? तो चेचक, मलेरिया, हैजा, तपेदिक। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हैजा। हैजा जो है ये जल जनित रोग है, ठीक है। चेचक जल से नहीं होता है, मलेरिया भी नहीं होता है, तपेदिक भी नहीं होता है, लेकिन हैजा जो है वो जल जनित रोग है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, किस जानवर के काटने से रेबीज वायरस वायरस फैलता है? कुत्ता, बिल्ली, मच्छर, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा कुत्ता, ठीक है। कुत्ता के काटने से कौन सी बीमारी होती है? रेबीज वायरस, है ना, रेबीज वायरस फैलता है, ठीक है। कुत्ता के कुत्ता के काटने से क्या होता है? रेबीज वायरस फैलता है, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, निम्न में कौन सा एक विकल्प द्वारा एच आई वी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है? ठीक है, तो ये जो एच आई वी है, ठीक है, ये एक दूसरे से दूसरे दूसरे व्यक्ति में प्रसारित नहीं होती है, तो किसके कारण से नहीं होता है? मच्छर का काटना, एक ही सुई का बहुप्रयोग, यौन संबंध, स्तनपान। और आप लोग को पता है बच्चों ये एक वायरस है एच आई वी, ठीक है, जिससे एड्स आपका एड्स बीमारी पकड़ता है, ठीक है। तो क्या बताओ मच्छर के काटने से एड्स पकड़ता है क्या? एच आई वी फैलता है एक दूसरे से व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति में? नहीं, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, मच्छर के काटने से। हाँ, लेकिन एक ही सुई को बहुप्रयोग, मतलब एक सुई को बार बार, एक सुई को आपको सुई दिया, किसी और को दिया, फिर और किसी को दिया, तो इससे एड्स फैल सकता है, ठीक है। एच आई वी जो ये वायरस है फैल सकता है। यौन संबंध यानी शारीरिक संबंध से भी एड्स आपका फैलता है, ठीक है। और स्तनपान, ठीक है, दूध पिलाना, ठीक है, इससे भी क्या होता है, एड्स जो है एच आई वी वायरस ये फैलता है, ठीक है। चलो अब बात आता है बच्चों कि अगर एच आई वी का फुल फॉर्म अगर पूछ दिया तो आप क्या लिखोगे? तो याद रखना बच्चों, immune human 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 immune deficiency virus, ठीक है, ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस याद रखना है बच्चों, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है, बहुत बार पूछा है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन पूछ दिया कि एच आई वी का फुल फॉर्म क्या है तो लिख देना है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हम लोग, निंद्रा रोग उत्पन्न करता है, जिसको नींद नहीं आता है, नींद आते आते उठ जाता है, रात में बार बार जग जाता है, वो रोग कैसे उत्पन्न होता है, है ना। तो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है ट्रिप्नोसोमा वायरस, प्लाज्मोडियम, कवक। तो बच्चों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रिप्नोसोमा, ठीक है, ट्रिप्नोसोमा होता है। निंद्रा रोग किससे उत्पन्न होता है? ट्रिप्नोसोमा से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, डेंगी, डेंगू जो है परजीवी का वाहक है, ठीक है। तो मादा एडिस मच्छर, मादा एनिफिलीज मच्छर, घरेलू मक्खी, कॉकरोच। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा मादा एडिस मच्छर, ठीक है। मादा एडिस डेंगू का क्या है? परजीवी वाहक है, ठीक है। डेंगू फैलाता कौन है? मादा एडिस मच्छर। लेकिन <clears throat> यहाँ पे बच्चों अगर पूछ दे मलेरिया कौन फैलाता है तो मादा एनिफिलिस मच्छर, ठीक है। मलेरिया लेकिन नहीं पूछा यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों नेक्स्ट सवाल की तरफ। संचरणीय रोग का मुख्य कारण कारक क्या है? चींटी, मकड़ी, घरेलू मक्खी, ड्रैगन मक्खी। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा घरेलू मक्खी, ठीक है। घरेलू मक्खी से क्या होता है? संचरणीय रोग का मुख्य कारक है, ठीक है। एक जगह से दूसरे जगह फैलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया, ठीक है। तो बताइए सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया? तो बताओ बच्चों इसका कौन सा आंसर हो जाएगा। यहाँ ऑप्शन दिया पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों सबसे पहला जो प्रतिजैविक खोजा गया था ना वो पेनिसिलिन था, ठीक है। तो याद रखना है इस क्वेश्चन को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चेचक का टीका किसने प्रदान किया था? तो चेचक का जो टीका था वो किसने प्रदान किया? चेचक का टीके की खोज किसने की? सिंपल से ये क्वेश्चन पूछ रहा है। Edward Jenner, Robert Koch, Pearl Craig, Alexander Fleming. तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। चेचक का टीका का खोज किसने किया था? तो एडवर्ड जेनर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल की तरफ। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो सबसे पहले आप लोगों को एक अभी पीछे क्वेश्चन आया था रेबीज, रेबीज किससे फैलता है? तो कुत्ते काटने से, है ना। अब रेबीज जो था उसका टीके का खोज किसने किया था? ठीक है, तो Treasure, Waksman, Alexander Fleming, Louis Pasteur. तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का लुई पाश्चर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। प्रोटोजोआ के कारण कौन सा एक रोग का नाम है? प्रोटोजोआ के कारण होने वाले रोग, एक रोग का नाम है, क्या है? प्रोटोजोआ किस के कारण कौन सा रोग होता है? तो जस्ट बताए थे मलेरिया कैसे फैलता है, प्रोटोजोआ से, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। एड्स किस विषाणु द्वारा उत्पन्न होता है? अभी बार बार बता रहे थे एड्स, है ना, एड्स के बारे में, ठीक है। और ये किसके कारण होता है? एच आई वी, ठीक है। क्या बताया था इसका full form? Human immune deficiency virus, ठीक है, बताए थे। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। विषाणु के कारण होने वाले एक बीमारी का नाम है, तो विषाणु है ना, तो वायरस के होने वाले होने वाले एक बीमारी का क्या नाम है? हैजा, टीबी, टाइफाइड, पोलियो। तो बच्चों जो वायरस जो आपका है ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर आप लोग का पोलियो है ना। ये भी क्या होता है, पोलियो भी है एक तरह से आपका विषाणु वायरस से ही फैलता है ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों। अल्पता, अल्पता बीमारी कहते हैं, तो अल्पता बीमारी किसे कहते हैं? हैजा को, बुखार को, बेरी बेरी को, इनमें से कोई नहीं। तो बेरी बेरी को अल्पता बीमारी कहते हैं बच्चों, याद रखिएगा। और ये बेरी बेरी किस विटामिन की कमी से होता है? तो बच्चों आप लोग को पता है कि विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है। विटामिन ए की कमी से कमेंट करके बताओ, विटामिन सी और ए का कमी से आप लोग कमेंट करके बताओ, और डी भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मैं कमेंट का आपका वेट करूँगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। कृमियों से होने वाला रोग है, ठीक है, तो कृमियों से होने वाला रोग पेचिस, फील पाँव, कालाजार या फिर मलेरिया। तो कृमियों से होने वाला जो रोग है बच्चों फील पाँव, जो इसका पाँव फूल जाता है ना, फलेरिया जिसको बोलते हैं हम लोग, है ना, तो कृमियों से होता है वो। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। वायरस से होने वाला एक सामान्य रोग है, तो जस्ट आप लोग को बताएं थे जनरली कौन सा रोग होता है वायरस से, बताओ जल्दी से। ये क्वेश्चन एक बार हो चुका है, इसको आप कमेंट करके बताओ कौन सा आंसर होगा। सैंतीस, आपको कमेंट जो करना है बच्चों वो आपको लिखना है सैंतीस का ए बी सी डी जो लिखना होगा, इस तरीके से लिखना है ताकि हमको समझ में आए कि आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो। या फिर ए बी सी डी कर दोगे तो हमको तो ये नहीं समझ में आएगा कि आप कौन से क्वेश्चन को आंसर कर रहे हो, ठीक है। चलो अड़तीस सवाल देखते हैं बच्चों, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रोगों के फैलने के माध्यम का साधन नहीं है, वायु द्वारा, जल द्वारा, लैंगिक क्रियाओं द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो <clears throat> यहाँ पे रोगों के फैलने का माध्यम का साधन नहीं है, तो बच्चों यहाँ पे तो साधन सब है रोग को फैलने का, वायु द्वारा भी फैलता है, जल द्वारा फैलता है, लैंगिक क्रियाएं है, शारीरिक संबंध से भी फैलता है, तो सबसे फैलता है। तो यहाँ पे बोल रहा नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं, इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था बच्चों आप लोग का पूरा का पूरा थर्टी एट क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पैंतीस प्लस आपका क्वेश्चन दिया हुआ है। अगर आप इस वीडियो को पूरा का पूरा देख लिए हैं, ठीक है, तो ज़रूर से बच्चों आपको वीडियो जो लगा होगा, कैसा लगा होगा, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और कमेंट कीजिए बच्चों, एक प्यारा सा कमेंट आना चाहिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए बच्चों अपने ग्रुप में, अपने स्कूल ग्रुप में, अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को फ़ायदा हो सके, है ना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, ठीक है, धन्यवाद।